Saving account में अगर आप पैसा जमा करवाते हैं ऑनलाइन के माध्यम से या फिर कैश के माध्यम से या फिर फ्रेंड या Relative से लेते हैं, तो इसमें आईटीआर डिपार्टमेंट से आपको कोई प्रॉब्लम ना आए तो उसकी लिमिट्स क्या हैं उसके बारे में डिस्कस करेंगे। कितने समय के बाद गवर्नमेंट आपका पैसा, अगर आपकी कोई ट्रांजैक्शंस नहीं होती है डेबिट क्रेडिट, तो कितने समय के बाद गवर्नमेंट आपका पैसा ले सकती है या फिर डोरमेंट हो जाएगा या फिर क्लेम कर लेगी, तो उसके बारे में डिस्कस करेंगे। तो आशीष जी, सबसे पहले तो आप ये बताएं कि अगर मैं Saving Account है उसकी Deposit Limit क्या है, कैश लिमिट क्या है, जैसे कि, और या फिर मैं ऑनलाइन ट्रांजैक्शंस करता हूं तो उसकी लिमिट्स क्या हैं।
तो तीन सेक्शन की आज हम बात करेंगे विनय, जैसा आपने बोला कितने समय के बाद आपका पैसा गवर्नमेंट क्लेम कर सकती है अगर आप बैंक में कोई लेन देन नहीं करते। जैसे आपने इंट्रोडक्शन में बोला सेक्शन 285 BA में कैश ट्रांजैक्शन से रिलेटेड बैंकों में क्या नए चेंजेस किए गए हैं, तो इस सेक्शन के बारे में जानेंगे, क्योंकि ये आपको ध्यान से सुनना है विनय जी आज कि कैश की लिमिट क्या रखी गई है। और तीसरा जैसे आपने बोला थ्रेशोल्ड की, तो थ्रेशोल्ड की मैं बात करूं तो 10 लाख का फिगर अपने दिमाग में बिठा लें विनय जी। अगर आप ऑनलाइन माध्यम से, चेक के माध्यम से, या अगर हम बात करें नेट बैंकिंग के माध्यम से, या आपका फ्रेंड या Relative कोई पैसा डालता है, तो 10 लाख की लिमिट रखी गई है कि इसके बाद जो बैंक है Income Tax डिपार्टमेंट को वो ट्रांजैक्शंस बता देते हैं कि ये अमाउंट जो है इस बैंक में क्रेडिट हुआ है एक साथ। इनफैक्ट अगर एक ही बंदे से या एक ही तरफ से ये पूरे साल में इकट्ठा होकर ये अमाउंट बनता है तब भी बता दिया जाता है और उसको एंट्री फॉर्म AIS में हो जाता है। तो ये फिगर आपको ध्यान रखना है। हालांकि अगर आप आईटीआर फाइल करते हैं, अपना रिटर्न अच्छे से फाइल करते हैं, सैलरी भी आती है आपके हर महीने अकाउंट में, तो वो ट्रांजैक्शंस नहीं बताता है बैंक, क्योंकि उस पर आपका ऑलरेडी टीडीएस कट जाता है और आप उसको आईटीआर में भी शो करते हैं, तो वो जो आपका कंपनी है वो इंफॉर्मेशन Income Tax डिपार्टमेंट को देती है। पर एक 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 मुश्त राशि 10 लाख तक की अगर आती है उस केस में बैंक Income Tax डिपार्टमेंट को बताता है। कैश की अगर हम बात करें, कोई अलग से लिमिट नहीं रखी गई है कैश से रिलेटेड Saving Account में, बट हाँ 20 लाख से लेके 1 करोड़ के बीच में अगर आप ट्रांजैक्शन करते हैं या 1 करोड़ से ज्यादा करते हैं तो उस केस में अब टीडीएस कट जाएगा, बैंक आपका टीडीएस काट लेगी जैसे ही आप साल में 20 लाख से अधिक कैश जमा करवाएंगे। तो ये ध्यान रखें, जो हमारे व्यापारी लोग हैं वो Saving Account का यूज ना करें, वो करंट अकाउंट का यूज करें, क्योंकि वहां पर ये लिमिट जो है आपकी 50 लाख की रखी गई है। ध्यान रखें 20 लाख से 1 करोड़ के बीच में 5 से 2% अगर आप आईटीआर फाइल करते हैं या नहीं करते हैं उसके बेसिस पे टीडीएस आपका जो है कट जाता है। विनय जी,
तो यहाँ अब बात करते हैं कि काफ़ी लोगों को ये कन्फ्यूज़न रहते हैं कि पचास हज़ार से कम मेरे अकाउंट में पैसे जमा करवाना और मल्टीपल ट्रांजैक्शन करना, जैसे फोर्टी नाइन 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 जीरो की ट्रांजैक्शन कर दो और मल्टीपल कर दो, या फिर 2.5 लैक्स की लिमिट के बारे में बात करते हैं, तो ये कन्फ्यूज़न क्यों है और इसका क्या लोगों को ध्यान देना चाहिए या फिर ओवरऑल लिमिट मानी जाती है पूरे साल की ट्रांजैक्शंस में?
देखो, Income Tax डिपार्टमेंट ने बैंक को ये तो जरूर बोला है विनय जी, अगर आप पचास हजार से कम का कैश डिपॉजिट करते हैं, तो यहाँ पर हम कैश की बात कर रहे हैं, पचास हजार से कम का आप बैंक में डिपॉजिट करते हैं कैश में, तो उस केस में आपको पैन नंबर नहीं होता, देना होता। और हम सब जानते हैं income tax department PAN number के अकॉर्डिंगली आपको ट्रैक करती है। हालांकि आधार कार्ड से भी अब ट्रैक हो जाता है आपकी ट्रांजेक्शन को, जब से पैन और आधार कार्ड को लिंक किया गया है विनय जी। तो पचास हजार से कम की वजह से ऐसी मिथ बनी हुई है और उसी को टेक केयर करने के लिए सेक्शन 285 बी ए में अमेंडमेंट की गई है। इसका मतलब यह है कि आप मल्टीपल बार 49,000, 30,000, 20,000, 49,900, ये मल्टीपल बार अगर आप कर देंगे और वो 2.5 लाख तक पहुंच जाएगी, उस केस में अगर आप बिलो 60 इयर्स हैं और Sr Citizen के लिए 5 लाख, तो साल में 2.5 लाख, Sr Citizen के लिए 5 लाख। अब ये अमेंडमेंट हो चुकी है सेक्शन 285 में। ये अगर ऐसा होता है तो उस केस में आईटी डिपार्टमेंट आपकी स्क्रूटनी कर सकता है। पहले पचास हजार से कम के लिए आपको नहीं पूछ सकता था आईटी डिपार्टमेंट, पर इस सेक्शन इंट्रोड्यूस होने के बाद अब आपको 2.5 लाख और 5 लाख की अगर एक कम्युनिटी ट्रांजैक्शन होती है तो आपसे पूछताछ की जाती है और बैंक आपकी इन ट्रांजैक्शंस को Income Tax डिपार्टमेंट को बता सकता है। विनय जी,
अब यहाँ पे बात आ जाती है, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है कि फ्रेंड या Relative से भाईचारे में पैसे ले लेते हैं, ट्रांजैक्शंस मल्टीपल ट्रांजैक्शन कर लेते हैं कि 10 दिन के लिए दे दो, उसके बाद दोबारा ट्रांजैक्शन कर लो, मतलब क्रेडिट और जो वो है डेबिट है, वो दोनों ट्रांजैक्शंस होती रहती हैं। तो आईटीआर डिपार्टमेंट से कोई प्रॉब्लम ना आए तो हमें किन बातों का ध्यान रखना चाहिए अगर मैं फ्रेंड या Relative से ट्रांजैक्शंस कर रहा हूँ?
बिल्कुल प्रॉब्लम आ सकती है विनय जी, क्योंकि Income Tax डिपार्टमेंट की तरफ से अगर स्क्रूटनी आती है, क्लैरिफिकेशन आता है, तो उस केस में वो क्रेडिट को फिल्टर कर लेते हैं पहले और आपसे पूछते हैं कि ये पैसा क्यों आया, और फ्रेंड के थ्रू पैसा आया हुआ साफ-साफ आपकी इनकम मानी जाती है, क्योंकि वो गिफ्ट की भी लिमिट काफी कम रखी गई है। हालांकि आप Relative के केस में बोल सकते हैं कि यहाँ से मुझे गिफ्ट मिला था, पर उसका आपको सबूत जरूर पेश करना होगा। तो ध्यान रखें जब भी आप फ्रेंड या Relative से पैसा लें, क्योंकि जरूरत पड़ती ही है विनय जी, और हमें पैसा लेना पड़ता है कभी-कभी हमारी जरूरतों को पूरा करने के लिए, तो Relative से ले रहे हैं, किस पर्पज के लिए ले रहे हैं वो ध्यान जरूर रखें। अगर आप उनसे लोन ले रहे हैं, कुछ समय के लिए ले रहे हैं, तो बिल्कुल एक 100 रुपए के स्टाम्प पेपर पे एक लोन डीड बनवा लें छोटी सी, उसमें लिखें कि ये पैसा मैंने इस इतने समय के लिए लोन के रूप में लिया है और इसको मैं वापस कर दूंगा। अगर उस पर कुछ इंटरेस्ट दे रहे हैं तो वो भी जरूर लिखवाएं। और जिस अकाउंट से पैसा आपने लिया है, जिस भी अकाउंट से, जैसे फ्रेंड का अकाउंट लेट से एचडीएफसी का है, तो वापस जब करेंगे तो सेम अकाउंट में ही पैसा ट्रांसफर करें, ताकि आपकी जो ट्रांजैक्शन की चेंज डेबिट और क्रेडिट की है, जरूरत पड़े तो आप दिखा पाएं और इजीली उसको एक्सप्लेन कर पाएं। वहीं अगर गिफ्ट ले रहे हैं, क्योंकि पैसा आपको गिफ्ट के केस में वापस नहीं करना है विनय जी, तो उस केस में गिफ्ट डीड जरूर बनवाएं। लिमिट हम आपको बता चुके हैं, इस लिमिट के बाद जो हमने आपको बताई थी सेविंग की और कैश की, उस लिमिट के बाद बिल्कुल Income Tax डिपार्टमेंट की तरफ से प्रॉब्लम हो सकती है, तो बिल्कुल ध्यान रखें।
अपनी statement of bank bank statement का बिल्कुल ध्यान रखें, वहां पर जो क्रेडिट हो रहे हैं वो कहीं ऐसा ना हो आपकी इनकम मान ली जाए और उस पर आपका टैक्स लग जाए, और पेनल्टी का प्रावधान भी रखा हो गया है। और अगर ऐसा होता है विनय जी, मैं आपको ये भी बताना चाहूंगा, अगर इस तरह की ट्रांजैक्शंस को अगर इंटरनेट Income Tax डिपार्टमेंट देख लेता है, आपको मेल के माध्यम से या आ, कोई पत्राचार के माध्यम से आपके पास क्वेरी आ जाती है या स्क्रूटनी आ जाती है, तब भी अगर आपकी अकाउंट स्टेटमेंट क्लीन है, आपने कुछ गड़बड़ नहीं की है, तो अपने आईटीआर समय समय पर आपने भरे हैं तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। तो इसीलिए मैं चाहूंगा कि आप आईटीआर हमेशा टाइम पे भरें, अपनी बैंक स्टेटमेंट को बिल्कुल क्लीन रखें और जरूरत पड़ने पे आप उसको ईजिली बता पाएं। तो ये आपको जरूर ध्यान रखना है विनय जी। कैश के केस में पेनल्टी काफी ज्यादा है, 137% तक की पेनल्टी लग जाती है, तो आपको कुछ बातों का ध्यान रखना है Saving Bank अकाउंट से रिलेटेड।
तो अब यहाँ पे बात करते हैं कि काफ़ी लोगों के पास काफ़ी अकाउंट होते हैं और या फिर कई जो बाहर चले जाते हैं या फिर कई जैसे डेबिट मतलब क्रेडिट कर लेते हैं, उसके बाद उस उसको टच भी नहीं करते अकाउंट को। तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का क्या रूल है कि अगर मैं अकाउंट में कोई ट्रांजैक्शंस नहीं कर रहा हूँ, that means कि क्रेडिट और डेबिट दोनों नहीं हो रहे हैं कुछ सालों तक, तो कितने साल की लिमिट है, उस साल के बाद ये अकाउंट गवर्नमेंट के गवर्नमेंट क्लेम कर लेगी?
देखो विनय जी, आरबीआई को परेशानी और बैंकों को परेशानी यही है कि पैंतीस हजार करोड़, आपको जान के हैरानी होगी, पैंतीस हजार करोड़ रुपए ऐसा बैंकों के पास पड़ा है जिसका कोई वारिस नहीं है, कोई क्लेम करने नहीं आ रहा है। और अगर हम टोटल अकाउंट की बात करें, 10.25 करोड़, 10 करोड़ के आसपास के अकाउंट ऐसे हैं जिनमें कोई दावादारी नहीं पेश की जा रही है। बैंक चाहता है कि इन पैसे का इस्तेमाल हो, आरबीआई चाहता है कि जो पैसा है, देश का पैसा है, वो खराब ना जाए, इसीलिए एक अमेंडमेंट की गई है। हालांकि आरबीआई जो आपका पैसा कोई टच नहीं कर रहा है विनय जी, ध्यान रखें, आ, कोई आपका पैसा लेके नहीं जाएगा, बट हाँ 10 सालों का लिमिट रखा गया है कि अगर 10 साल तक सेविंग और करंट अकाउंट में अगर कोई ऑपरेशन नहीं होता है, ना तो क्रेडिट या डेबिट, तो उस सम, उस 10 साल के बाद उस अकाउंट को Unclaimed Deposit मान लिया जाता है। और Unclaimed Deposit के बाद हो सकता है कि आने वाले समय में गवर्नमेंट ये कहे कि उसमें इंटरेस्ट रेट नहीं मिलेगा। हालांकि अभी आरबीआई ने क्लियर किया है कि एक सेंट्रलाइज पोर्टल बनेगा जहां पर इन 10 करोड़ अकाउंट की डिटेल डाल दी जाएगी। आप भी जैसे ही वो पोर्टल लॉन्च होता है विनय जी, तो सभी सब्सक्राइबर उसको जाके जरूर चेक कर लें, देख लें क्या उनका अकाउंट तो उस पोर्टल में नहीं आ गया है। अगर ऐसा होता है तो हालांकि अगले कुछ महीने के लिए बैंक उन सभी खाताधारकों को कॉन्टैक्ट करेगा, दोबारा से लेटर भेजेगा, कुछ तरीका निकालेगा कि उन पैंतीस हजार करोड़ को वापस लौटाया जाए। पर अगर ऐसा नहीं होता है तो इसका पर्पज हो सकता है कि फ्यूचर में जो है गवर्नमेंट के इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए यूज कर दिया जाए या एजुकेशन पर्पज के लिए यूज किया जाए। तो मैं बोलूंगा अपने अकाउंट को आप जरूर से जरूर साल में एक बार लेन देन जरूर करें ताकि वो डॉर्मेंट ना हो और वो बंद ना हो जाए अगर हम बात करें। और 10 साल के बाद तो वो आपका Unclaimed Deposit के रूप में मान लिया जाता है आरबीआई के द्वारा भी। तो ये कुछ बातों का आप सेविंग बैंक के लिए ध्यान रखेंगे तो आपके लिए फायदा रहेगा।